हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं Abhishek Mishra, team CLC chemistry faculty. आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं Chemistry Punch. Chemistry Punch को हम लोगों ने 20 पार्ट में डिवाइड किया है, जिसमें फर्स्ट है, फर्स्ट टॉपिक हम लोगों ने लिया है nomenclature Isomerism. इसमें हम लोग 75 क्वेश्चन कराएंगे और कोशिश ये की जाएगी क्वेश्चन ही उसके इर्द गिर्द जितनी भी कॉन्सेप्ट हों वो बताए जाएं, जिससे बच्चों का रिवीजन हो सके। तो हम लोग शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, number of sigma and pi bond present in pent one ene four yne. इस टाइप क्वेश्चन पिछले पांच साल में दो तीन दो बार तो आ चुके हैं। तो pent one ene four yne totally NCERT का क्वेश्चन है। पहले तो आप pent one ene four yne लिखना आपको आना चाहिए। तो पेंट एक दो तीन चार पांच, कह रहा है पेंट वन इन फोर आइन, ठीक है। तो डबल बॉन्ड फर्स्ट नंबर पर लगा दिया और फोर नंबर पे क्या लगा दिया, ट्रिपल बॉन्ड। अब यहां एच एच, ठीक है, यहां वन टू थ्री बॉन्ड, एक हाइड्रोजन यहां आ गया, एक हाइड्रोजन यहां आ गया, एक हाइड्रोजन यहां आ गया, वन टू, एक हाइड्रोजन यहां आ गया। ये बच्चों आप लोग जानते हो कि फेमस चीज है, लेकिन इसकी थ्योरी का कॉन्सेप्ट आप पकड़ लीजिए। सिग्मा और पाई बॉन्ड पूछे तो वन सिंगल बॉन्ड, क्या one single bond equal to one sigma, ठीक है। One double bond equal to one sigma one pi, one triple bond equal to one sigma two pi, बिल्कुल सही बात है। अब इसमें हम सिंगल बॉन्ड काउंट करते हैं तो one two three four five six seven eight, कितने हो गए, eight sigma plus double bond कितने हैं, एक डबल बॉन्ड है, तो एक डबल बॉन्ड में one sigma plus one pi plus triple bond one sigma plus two pi, सही है। अब काउंट कर लीजिए, एट नाइन टेन, टोटल कितना हो गया, ten sigma plus three pi. कौन सा आंसर हुआ, फर्स्ट। अब इस क्वेश्चन को, ये PMT में इस टाइप क्वेश्चन आ भी चुके हैं, तो मेन मुद्दा ये है कि आपको ये क्वेश्चन गलत नहीं करना है किसी के पे। इसमें गलत कैसे होता है, ऐसा नहीं कि आपको आएगा नहीं ये क्वेश्चन, जल्दीबाजी में सिग्मा बॉन्ड पाई बॉन्ड ये गिनने में गड़बड़ करोगे तो इसका अफसोस आपको पूरी जिंदगी रहेगा कि एक आसान सा क्वेश्चन गलत हुआ, क्योंकि पिछली बार आया था क्वेश्चन इस टाइप का। हाँ, एक चीज इसमें और ध्यान दिला दें आपको, क्वेश्चन को देखते हुए वहां पे PMT में क्वेश्चन आया था pent यहाँ फोर इन वन आइन, ऐसे कुछ था। तो जब आप एग्जामिनर जैसे पूछ रहा है वैसे उसमें आपको करेक्शन वरेक्शन निकालने की जरूरत नहीं है, आप वो हमने इसका करेक्ट लिख दिया नाम पेंट वन इन फोर आइन। तो ये बात समझ में आ गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। गैमेक्सिन में द्विबंध की संख्या, the number of double bond in gammexane, pure NCERT का मामला है। गैमेक्सिन, पहली बात गैमेक्सिन होता क्या है, आपने ट्रिपल सिक्स का नाम सुना होगा, C six H six C L six, सही बात। इसको गैमेक्सिन भी कहते हैं, लिंडेन भी कहते हैं, जिमीन भी कहते हैं। तो इसलिए इसमें कई बार आर PMT में भी इस पर बात करी गई है, गैमेक्सिन में नंबर ऑफ क्लोरीन एटम, तो गैमेक्सिन सी से H six C L six, तो ये हो गया आपका गैमेक्सिन, ये स्ट्रक्चर हुआ, सही है। अब इस स्ट्रक्चर में देखिए कोई डबल बॉन्ड दिख रहा है, नहीं है, तो गैमेक्सिन में डबल बॉन्ड की संख्या क्या होगी, जीरो। तो आंसर क्या हो गया, फर्स्ट। हाँ, इन सब चीजों में आपको ये भी ध्यान रखना है, सब ये स्ट्रक्चर आपने ये एनसीईआरटी से लिया है, तो आपको इसके इर्द गिर्द सारी बातें आपको ध्यान रखनी है कि इसमें डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन कितना है, इसमें नंबर ऑफ क्लोरीन एटम कितने हैं। तो हमारा मेन मूल मकसद था कि आपको एनसीईआरटी से कनेक्ट करा के कि ये इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है, आप उसको देखें, ठीक है, इस बात में कोई समस्या नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, थर्ड, थर्ड क्वेश्चन है, which of the following may exist in enantiomer. Enantiomer की बात करी गई है, निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक प्रतिम रूपों में रह सकता है। अब ध्यान से सुन लो बेटा, एनेंशियोमर की मेन कहानी। अगर किसी कंपाउंड में एक कायरल कार्बन है तो वो एनेंशियोमर होगा। एनेंशियोमर देख लें कि और सा एनेंशियोमर के मेन डेफिनेशन है mirror image but not superimposable, दर्पण प्रतिबिंब हो लेकिन अध्यारोपित न हो। एक तो ये मैटर हो गया। जैसे मान लीजिए हमने दिखा ए बी सी डी और ये ऐसे दिया होगा, हम्म, सी बी ए डी, तो मिरर इमेज है ये, और इसको उठा के इस पे रखते हैं तो अध्यारोपित हो रहा है, नहीं हो रहा है, तो वो क्या हो जाएगा, इनेंशियोमर। दूसरी बात, इनेंशियोमर देखने के लिए हम सीधे अगर किसी कंपाउंड में एक कायरल कार्बन है तो हम कह देंगे कि ये इनेंशियोमर है। या अगर दो कंपाउंड ऐसे दे रखे हैं, अभी हमने लिखा था ए बी सी डी, ऐसे लिख दें हम बी सी डी ए, कुछ ऐसे लिखा हो, और एक मान लो आ जाए ये आर आ जाए, ये कुछ और है, और इसमें एस आ जाए, तो आर और एस आ गया तो ये क्या हो जाएगा, इनेंशियोमर।
ठीक है, तो यहाँ जो बात करी गई है देखिए आप कि कौन सा इनएंशियोमर है। अब इसमें हम देख रहे हैं कि किसमें कायरल कार्बन है। ये बात बेटा सबको पता होगी, कायरल कार्बन क्या होगा, कार्बन के चारों तरफ अगर जो डिफरेंट ग्रुप लगे हों तो वो क्या होगा, ये है कायरल। तो एक कायरल है तो वो इनएंशियोमर होगा। तो एक कायरल देखो, इस कार्बन को देखिए, C S three C S three chiral है नहीं है, इसमें कोई कार्बन कायरल नहीं है। इसको देखिए एन एच टू, नीचे क्या है H C S three C S three, chiral नहीं है। इसमें देखिए C N H two C S three H C S two C S three, ये आपका क्या हो गया कायरल। तो कायरल हो गया तो ये क्या शो करेगा, इनएंशियोमर में रह सकता है, तो ठीक है ये रह सकता। बोलिए सही है। Next question, question number four, इसको मिटा देते हैं। निम्नलिखित में कौन सा प्रकाश सक्रिय यौगिक है? बहुत इंपॉर्टेंट मैटर है। आपको Isomerism में आपको एक बार रिकॉल करा दें, आपको स्ट्रक्चर Isomerism, स्टीरियो में ज्योमेट्रिकल, ऑप्टिकल और कंफर्मेशन, इस पर आपको फोकस करना है बेटा। देखा गया है जहां तक तो ज्योमेट्रिकल, स्ट्रक्चर वाले में टॉटोमेरिज्म ज्यादातर पूछा जाता है। स्ट्रक्चर हुआ, इसमें से एक क्वेश्चन हो सकता है, क्योंकि एक साल ऐसा था कि तीन Isomerism क्वेश्चन आए हुए थे, तो ज्योमेट्रिकल से एक क्वेश्चन आ सकता है। टॉटोमेरिज्म टच कर लो, आपको पढ़ना ऑप्टिकल और कंफर्म, इन चार पॉइंट पे ज्यादा विशेष ध्यान दो तो आना होगा तो एक दो क्वेश्चन तो पक्का आता ही है इससे। तो इसमें पूछना है कौन सा प्रकाश सक्रिय यौगिक है, which of the following is an optically active compound. तो ध्यान से सुनो, किसी कंपाउंड में एक किरल कार्बन होगा तो प्रकाश सक्रिय होगा, एक से अधिक है तो हमें यह देखना पड़ेगा कि वह सिमेट्रिकल है कि अनसिमेट्रिकल। सिमेट्रिकल है तो ऑप्टिकली इनएक्टिव और अनसिमेट्रिकल है तो ऑप्टिकली एक्टिव, यही मेन है। तो इसको अपने देख लेते हैं कि इसमें आपका कायरल एक, एक कायरल, तो इसमें पहला है एन प्रोपेनॉल, प्रोपेनॉल कोई कायरल नहीं है। दूसरा है टू क्लोरोब्यूटेन, देख रहे हैं टू क्लोरोब्यूटेन, ठीक, two chlorobutane C L C S three C S two C S three, तो टू क्लोरोब्यूटेन, तो ये आपका क्या हो गया कायरल। तो एक ही कायरल है, तो एक कायरल है तो ये ऑप्टिकली एक्टिव। एक से अधिक कायरल होता तो हमें देखना पड़ता है कि सिमेट्रिकल है कि अनसिमेट्रिकल, ठीक है, कोई दिक्कत। नेक्स्ट क्वेश्चन, हम्म, यहाँ पे थोड़ी सी थ्योरी की रिवीजन की बात करते हैं कन्फर्मर आइसोमर की। तो बेटा कन्फर्मर आइसोमर में आपको जो अपने एनसीईआरटी जो कहते हैं एन ब्यूटेन और इथेन इसका कन्फर्मर है। आपको ये पता है कि कन्फर्मर आइसोमर में इनफाइनाइट आइसोमर बनते हैं, एन ब्यूटेन का पूछा जाए या इथेन का पूछा जाए। इसमें करते करते अपने इसमें गाउच, स्क्यू, इक्लिप्स, ये सब चीज़ें, इक्लिप्स, इसके बारे में बात करते हैं। तो देखते हैं तो सबसे अधिक होता है स्टेबल एंटी, फिर गाउस, फिर पार्शली इक्लिप्स्ड और फिर फुल्ली इक्लिप्स्ड। यहां हमने पी एफ ई लिख दिया, पार्शली इक्लिप्स, फुल्ली इक्लिप्स्ड। और इसके रीजन के पीछे ये मैटर है कि एंटी, ये देखिए कहाँ एंटी ये है, इसमें स्ट्रेन कम है, ठीक है ना, और मैं स्ट्रेन एंटी का ये दो एंटी इसमें आ गए, दोनों एक ही स्ट्रक्चर है। इसमें आपका क्या है, ये आ गया आपका इक्लिप्स्ड, वो भी क्या है, फुल्ली इक्लिप्स्ड, तो ये तो नहीं होगा। ये आपका हो गया पार्शली इक्लिप्स्ड। इसमें ये दोनों सेम ही स्ट्रक्चर है, यही एंटी का स्ट्रक्चर है, तो आंसर इसमें आपका हो जाएगा एंटी। और कारण इसका पीछे क्या है कि इसमें स्ट्रेन क्या है, कम। तो अगर जो हम इसको थोड़ा सा मैटर डिस्टर्ब करें, यहाँ पे आपको ये यहाँ पे कर देते हैं एच और यहाँ कर देते हैं सी एच थ्री, तो अब ये आंसर नहीं हुआ, ठीक है बात। आंसर कौन सा होगा, थर्ड, क्योंकि ये क्या हो गया, गाउस हो गया। बात समझ गए? क्वेश्चन की मेन सबसे अधिक होता है एंटी, फिर गाउस, फिर पार्शियल इक्लिप्स, फिर फुल इक्लिप्स, क्योंकि एंटी में बॉन्ड पे बॉन्ड पे रिपल्सन क्या होगा, कम होगा, कुल मिलाकर रिपल्सन इसमें कम होगा। दूसरा इसमें क्वेश्चन पूछता है कि अगर यहीं पे इस टाइप का मैटर हो, ये आपको हम एक्स्ट्रा कि इसमें और क्या हो सकता है, यहाँ OH हो और यहाँ कुछ Z वगैरह लगाओ, तो अगर Z की जगह पे OH हो, NO2 हो, CHO हो, COH हो, ध्यान दीजिए बात को, F हो, एटसेट्रा, ये सब ग्रुप लगे हों, तब एंटी अधिक स्टेबल नहीं होगा। तब कौन अधिक स्टेबल होगा, गाउस। जब यहां पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग का केस आ जाएगा, उस कंडीशन में Gauss form is more stable than anti. तो इस क्वेश्चन के बारे में आपको पूरी डिटेलिंग ये है मेन मोटा मोटी कार्यक्रम कि सबसे अधिक स्टेबल नॉर्मली अगर जो एन ब्यूटेन है, क्योंकि एनसीईआरटी का है तो एंटी, फिर गाउस, फिर पार्शियल इक्लिप्स, फिर फुल इक्लिप्स, ठीक है ना। क्वेश्चन में हमने चेंज कर ही दिया है, ये एक ही आंसर हो रहे थे। तो फिर next, in case of hydrogen bonding सबसे अधिक कौन होगा? गाउस, फिर एंटी, और वो ऐसे रहेगा पार्शियल एक्लिप्स फुल एक्लिप्स। कोई दिक्कत? आराम से पॉज करके खूब बढ़िया से इसको देख लो भाई, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, निम्न में से यौगिक का कौन सा युग्म प्रतिबिंब रूप है? Which of the following pair of compound are enantiomer. बहुत शानदार क्वेश्चन है ये, पूछे जाते हैं ऐसे क्वेश्चन। तो इनेंशियोमर आपको हमने बताया कि पहला तो सीधा तरीका यह है कि आप ये देखो मिरर इमेज हो और सुपर इंपोजेबल ना हो। सीधे एग्जाम में 10 सेकंड का काम है, मिरर इमेज देखना है और वो सुपर इंपोजेबल ना हो। जैसे ये पहला ही देखा तो मिरर इमेज है, यहां अगर मिरर लगाएं तो ये इसकी मिरर है नहीं है, खत्म कहानी। इसकी देखिए मिरर इमेज है और इसको क्या कर रहे हैं, सुपर इंपोज कर रहे हैं, तो mirror image but not superimposable, तो आंसर क्या हो गया, सेकंड। ठीक है, इनेंशियोमर में सीधे ना mirror image but not superimposable. क्यों दोस्तों? दूसरा, अगर तुम्हें देख कुछ उल्टा सीधा लिखा है तो हाँ एक बात ध्यान रखना कि इसमें सिमेट्रिकल ना आ जाए, यहां सिमेट्रिकल नहीं होना चाहिए, इस बात पे गौर करना। दूसरी बात, कोई मुद्दा किसी तुम चेक ही नहीं कर पा रहे हो तो तुम आर एस निकाल लेना, एक आर आ जाए दूसरा एस आ जाए तो वो भी क्या होगा, इनेंशियोमर। बोलो भाई, तो इनेंशियोमर हो गया। इस बात में कोई डाउट कर लिया? Next, next question number 7, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन, निम्न में से कौन किरल नहीं है? सही है, किरल का मैटर हमने ये बताया कि आपको ये देखना है कि किसमें कार्बन के चारों तरफ डिफरेंट ग्रुप लगे हैं, तो इसमें पूछा है कौन किरल नहीं है, पहला ही देख लिया, 3 ब्रोमोपेंटेन, यहां लगा दिया बी आर, यही तो है, 1 2 3 4 5, 3 ब्रोमोपेंटेन। तो 3 ब्रोमोपेंटेन, ये बी आर अलग एच अलग, ये दोनों क्या हैं, सेम, तो ये क्या हो गया, not chiral, ये कायरल नहीं है, तो आंसर क्या हो गया आपका, फर्स्ट। बोलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हम्म, ध्यान दीजिए, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत अच्छा क्वेश्चन है। निम्न चलायु यौगिक में स्थायित्व का क्रम होगा, the order of stability of the following tautomeric compound. ऐसे क्वेश्चन पूछता है कि किसका इनॉल फॉर्म अधिक स्टेबल होगा या इनॉल कंटेंट का क्रम बताइए। तो आपको जैसे क्वेश्चन दिया ना, सीधे आपको उसका इनॉल बनाइए जान से। अगर जो वो एरोमेटिक है तो उसका इनॉल कंटेंट सबसे अधिक होगा, वो इनॉल फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा, कुल मिला के बात ये है। दूसरी बात, एरोमेटिक के बाद हमें देखना है रेजोनेंस। रेजोनेंस आ जाए, डबल सिंगल डबल ऐसी कुछ बातें आ जाए, किलेशन आ जाए, तो वो उसकी बात कर लेंगे। फिर नंबर ऑफ सीओ ग्रुप और फिर उसके बाद से अल्फा हाइड्रोजन, ये देखना होता अपने को। इसमें अभी एरोमेटिक का तो चांस है नहीं। ये कह रहा है निम्न चलायु यौगिक में स्थायित्व का क्रम होगा, ठीक है। तो ये तो है आपका सिंपल इनॉल, ये है कीटो, और ये इनॉल फॉर्म है, लेकिन इसमें देखो क्या है, double single double single lone pair. बोलिए, तो इनॉल फॉर्म में कौन अधिक होगा? अगर इनॉल बनाने पर एरोमेटिक हो जाए या रेजोनेंस के द्वारा स्टेबलाइज हो जाए तो हम उसका इनॉल कंटेंट अधिक मानेंगे, अधिक होगा। और नहीं तो जनरली, ध्यान से सुनो, generally keto form is more stable than enol form. अगर इसी क्वेश्चन में ऐसे सिंपल सी बात करता सी ओ सी एस थ्री और इसमें ऐसी बात करता C S two double bond C O H C S three और यहां लिख देता ए और यहां लिख देता बी, पूछता कौन अधिक स्टेबल है, तो keto form is more stable than enol form, ठीक है। लेकिन यहां क्या दे रखा आपको, इनॉल कंटेंट का क्रम, तो सबसे अधिक इनॉल अगर रेजोनेंस में है, जैसे ये है मुद्दा, तो इसका मुद्दा ये है कि ये बनेगा ऐसे C S three C O H double bond C H C O C H three और यहां क्या हो गई, हाइड्रोजन बॉन्डिंग रेजोनेंस, जिसको क्या कहते हो आप, किलेशन, किलेट, और इस घटना को क्या कहा जाता है, किलेशन। तो सबसे अधिक चलाई यौगिक में स्थायित्व का क्रम सबसे अधिक कौन सा होगा, थर्ड। अब थर्ड के बाद क्या है, कीटो है और ये क्या है, इनॉल। तो सिंपल कीटो सिंपल इनॉल में कौन अधिक स्टेबल होगा, कीटो। तो थर्ड के बाद क्या हो जाएगा, सेकेंड, फिर फर्स्ट। कौन सा आंसर होगा, आंसर हो गया सेकेंड।
Third, third second first. तो इनॉल कंटेंट का पूरा एकदम मोटा मोटी कार्यक्रम फिर दिमाग में रखिए भाई साहब। सबसे पहले आप इनॉल बनाओगे, अगर दे रखा है कि इनॉल कंटेंट का क्रम, इसमें क्वेश्चन ऐसे पूछता है, अगर एरोमेटिक हो तो उसको पहले टिका देना है, फिर आप रेजोनेंस देखो किलेशन वगैरह कहीं आ जाए, फिर नंबर ऑफ सीओ ग्रुप देखो, फिर अल्फा हाइड्रोजन लास्ट में, ठीक है। तो इसमें तो हमने किलेशन हो गया, और generally keto form is more stable than enol form. बात पकड़ में आई? क्वेश्चन ध्यान से देख लिया, पॉज करके अपना आराम से देख लो। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी बहुत शानदार क्वेश्चन है, PMT में इस टाइप क्वेश्चन या यही आया वो क्वेश्चन। निम्न में से कौन चलायवता दर्शाते हैं? Which of the following compound can exhibit tautomerism? Tautomerism हमने पहले ही कहा था कि Isomerism में टॉटोमेरिज्म क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आता है, तो आगे आपके सामने। तो टॉटोमेरिज्म में one two dyad system, one three dyad system, one three dyad system के लिए होता है कि अल्फा हाइड्रोजन देख लो, अल्फा हाइड्रोजन देख लेते हैं। फिर इसमें एक टर्म आता है पैराटॉटोमेरिज्म। जैसे अब कौन टॉटोमेरिज्म शो करेगा? सीओ के ठीक बगल में कार्बन पास हाइड्रोजन है तो टॉटोमेरिज्म शो करेगा। तो ये H इसके पास आ गया, ये H इसके पास आ गया, कोई बहुत बड़ी बात, ये बहुत स्टैंडर्ड मैटर नहीं रहा, नॉर्मल सब बच्चे जानते हैं ये बात कि सीओ के ठीक बगल में कार्बन पास हाइड्रोजन है तो वहां से H का ट्रांसफर कर दो, टॉटोमेरिज्म वो शो करेगा। लेकिन डबल सिंगल डबल के बीच में वो H नहीं है, ऐसा नहीं होना चाहिए, वो ध्यान से सुन लो भाई, ये मुद्दा नहीं होना चाहिए बेटा। यहां से H नहीं निकाल सकते। हमारा मकसद था रिवीजन, मूल मकसद अपना क्या है? रिवीजन। तो जो बच्चे हल्का फुल्का पढ़ के क्वेश्चन करेंगे तो उनको ध्यान रखेंगे पैराटॉटोमेरिज्म में इस टाइप का केस, लेकिन यहां से H नहीं निकाल सकते, ये बात पकड़ लिए। दूसरी बात, दूसरी बात देखिए, अगर जो ये ऐसा मैटर है या ऐसा भी है, इसी टाइप वाला लिख दिया हमने, तो यहां से H का ट्रांसफर कर सकते हैं, यहां से H का ट्रांसफर कर सकते हैं, और इसी को क्या कहते हैं? पैराटॉटोमर। और PMT यहां तक पहुंची है, पैराटॉटोमर पे क्वेश्चन उसने पूछा है, इसलिए अपनों ने एक चीज डाल के आपको दिखाया। तो ये तो सिंपल था, यहां से एच का ट्रांसफर कर लिया, ये सिंपल था, यहां से एच का ट्रांसफर कर लिया, और ये कौन सा होगा, पैराटॉटोमेरिज्म, इसमें एच का ट्रांसफर कहां से हो जाएगा, यहां से। ओके, तो आंसर इसका क्या हो जाएगा, फर्स्ट सेकेंड थर्ड। बोलो भाई, क्लियर? टॉटोमेरिज्म के पीछे एक थोड़ी सी भूमिका बता दें। टॉटोमेरिज्म जनरली एच का ट्रांसफर हो, जनरली एच का ट्रांसफर हो अपने में, वन टू डाई सिस्टम, वन थ्री जब हाइड्रोजन का ट्रांसफर एक स्थान से तीसरे स्थान पर, तो वन थ्री, तो इसमें कीटोइनॉल होता है, नाइट्रोसो ऑक्सीम होता है, नाइट्रो एसी, एसी नाइट्रो होता है, एमाइड इमिडोल होता है, इमीन इनामीन होता है, ये हो गया। फिर अपना उठाते हैं पैराटोटोमर और ब्रेट रूल वाली बात याद रखना। हम्म, अपना मेल मूल की एकदम खटाखट एक तरफ से रिवीजन, उसको देखा ब्रेट रूल की ब्रिज कार्बन से एच का ट्रांसफर नहीं किया जा सकता, उसी की बात कर रहे हैं अपने। फिर अपना इसका थ्योरी पढ़ लेना, थ्योरी कौन सी, जो कि लिक्विड स्टेट में होता है, टॉटोमर सेम होते हैं सिग्मा और पाई बॉन्ड में। नेक्स्ट क्वेश्चन इसके बारे में, फिर आगे क्वेश्चन आएगा तो उसको डील करेंगे। बहुत शानदार क्वेश्चन। फिर निम्न में कौन सा बाइफेनिल प्रकाश सक्रिय है? अब प्रकाश सक्रिय की यहां तक भी PMT पहुंचा हुआ है, PMT का ही जनरली ये क्वेश्चन है। प्रकाश सक्रिय अभी हमने बताया कि एक कार्बन है तो ऑप्टिकली एक्टिव शो करेगा, एक से अधिक है तो हमें सिमेट्री अनसिमेट्रिक देखनी पड़ेगी। कुछ ऐसे भी कंपाउंड होते हैं, कुछ ऐसे भी कंपाउंड होते हैं जो चिरल कार्बन न होने के बावजूद भी ऑप्टिकल एक्टिव आइसोमर शो करते हैं। बात पकड़ में आई? कुछ ऐसे भी कंपाउंड होते हैं जो चिरल कार्बन न होने के बावजूद भी वो ऑप्टिकल एक्टिव आइसोमर शो करते हैं, जिसमें दो फेमस एग्जांपल हैं, एलीन एंड बाइफेनिल। तो बाइफेनिल का यहां पे क्वेश्चन है। बाइफेनिल, अब सिंपल बाइफेनिल है ये, ये तो ऑप्टिकली एक्टिव है, सिमेट्री है इसमें, लेकिन इसके ऑर्थो पर यहां कोई बड़ा ग्रुप लगा दें, जैसे यहां पे ये है, ये नहीं होगा, इसको ऐसे किया काट दिया, जैसे ये है, देखो मेन मुद्दा था, ये बाइफेनिल ऐसे लगाया, जब यहां ऑर्थो पे ग्रुप लगाया तो ये क्या हो गया, ऐसे ऐसे हो गया। अब इसको यहां से काटेंगे तो यहां क्या आ जाएगी, अनसिमेट्रिसिटी। बात पल्ले पड़ी। तो ये है, ये ऐसे हुआ तो ये इसी में कट गया, नहीं आया अनसिमेट्रिसिटी, ठीक है। इसके बाद देखो रिपल्सन, रिपल्सन होने से ये ऐसे आ गया, तो बी आर ऊपर आई नीचे, यहां बी आर, यहां क्या आ गया, अनसिमेट्रिसिटी। तो आंसर क्या हो गया, सेकेंड। अब यहां पे देखो एक थोड़ा सा मिसकॉन्सेप्शन है यहाँ पे। यहाँ थर्ड वाला भी आंसर हो सकता है, लेकिन PMT एक ही सिंगल आंसर, तो Best आंसर यही है थर्ड वाले में। हाँ, अगर ऑर्थो पे एफ लगा हो या एच लगा हो तो उसमें रिपल्स, क्योंकि छोटे ग्रुप होते हैं रिपल्सन नहीं करता है। और कोई बड़े ग्रुप लगे हो, यहाँ पे NO2 लगा हो, यहाँ पे COH लगा हो, यहाँ पे COH NO2 इस टाइप से लगा हो, तो वो यहाँ A B, A B, B A या ए बी ऐसे ग्रुप लगे होंगे तो ये ऑप्टिकल एक्टिव आइसोमर शो करता है। लेकिन इसका कारण सिर्फ और सिर्फ क्या है, क्या है? अनसिमेट्रिसिटी, किरल कार्बन इसका आंसर नहीं है। ठीक है, इसी टाइप से सेम आपका एलिन भी हो गया। देखिए क्वेश्चन अपने लिया उसका, लेकिन हम लोग कोशिश ये है कि बच्चों का रिवीजन हो जाए। एलिन में भी यही है, C double bond C double bond C A B A B A B, यहां डिफरेंट ग्रुप होने चाहिए। अगर जो इवन है, even number of double bond, जैसे एक दो इवन हो गया, टू फोर सिक्स एट ऐसा है, तो वो ऑप्टिकल एक्टिव आइसोमर शो करेगा। तो ऐसे आप ध्यान रखो, being PMT student, A B ऐसे लगा हो बाइफेनिल पे तो ऑप्टिकल एक्टिव, और इवन डबल बॉन्ड हो two four six eight A B A B, तो वो ऑप्टिकल एक्टिव शो करेगा। ठीक है, जैसे हमने खूब लंबा से ले लिया, कोई दिक्कत नहीं। C double bond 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 C, यहां कर दिया सी एल, यहां कर दिया H, one two three four five, C L और एच, तो वन टू थ्री फोर फाइव, हाँ बशर्ते ये डिफरेंट होने चाहिए यार। तो इवन हो गया तो ये ऑप्टिकल एक्टिव आइसोमर शो करेगा। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन ज्योमेट्रिकल आइसोमर शो करेगा। ज्योमेट्रिकल आइसोमर पता ही है आपको, same molecular formula but differ in arrangement of atom due to restricted rotation around double bond और रिंग। ठीक है, तो हमें एक क्वेश्चन करते समय आपको बस बहुत तेजी से करना है, वहां पे मिनट का भी टाइम नहीं लेना चाहिए, जितने जल्दी हो इसका हम फिजिक्स में इसका इस्तेमाल करेंगे। एक कार्बन पे सेम ग्रुप नहीं होना चाहिए डबल बॉन्ड कराउंड। ये कार्बन है, सेम ग्रुप आ गया एच एच, तो ये जी आई शो नहीं करेगा। एक कार्बन सेम ग्रुप, ये जी आई शो नहीं करेगा। एक कार्बन यहाँ डिफरेंट है, लेकिन देखो जो चीज इधर है वही चीज इधर है, तो ये भी सेम, ये भी जी आई शो नहीं करेगा। यहाँ देखो एच सी एल, यहाँ पे ये आ गया और यहाँ पे ऐसे डिफरेंट हो गया ना भाई, वन कार्बन तो सेम है पहला, यहाँ सेकेंड पे कुछ नहीं है, यहाँ पे सी एच थ्री है, तो ये ज्योमेट्रिकल आइसोमर शो करेगा। बोलिए सही है।
तो कार्बन के चारों तरफ हमें क्या देखना है, कार्बन के दोनों तरफ डिफरेंट ग्रुप होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, हम्म, यूरिया के अणु में कौन सी समानता है? यूरिया के अणु में कौन सी समानता है? ऑप्शन दिया है, पहले तो यूरिया आप लिख लीजिए। यूरिया का फॉर्मूला क्या है? N H two C O N H two. इसके बारे में थोड़ा सा आपको जानकारी दे दें, ये भी P M, R P M T में एक बार क्वेश्चन आया है कि first organic compound prepared in lab urea ही है, किससे बनाया गया था? अमोनियम साइनाइड से। ये सब बातें करते हुए अब यूरिया क्या है, इसमें देखो सीओ के ठीक बगल में, तो इसका N H two C O H double bond, यहां क्या हो गया एन एच, ठीक है, एच का ट्रांसफर ओ के पास ले गए। ऐसा किसमें करते हैं? टॉटोमेरिज्म में। तो यूरिया क्या शो करेगा? टॉटोमेरिज्म। आंसर क्या हो गया? फर्स्ट। हाँ, एक बार और ऐसे क्वेश्चन पूछा गया है कि यूरिया एंड आइसोयूरिया, इसका नाम क्या दिया? Isourea, so which type of isomerism, तो आंसर क्या हो गया? टॉटोमेरिज्म। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, मैक्सिमम इनॉल कंटेंट बात करी थी इसकी, मैक्सिमम इनॉल कंटेंट की बात करी गई थी, और मैक्सिमम इनॉल कंटेंट में हमने कहा कि आप पहले देखो कौन सा एरोमेटिक है, उसके बाद से हमने कहा कि आप रेजोनेंस देखो, फिर हमने कहा कि नंबर ऑफ सीओ ग्रुप देखो, फिर हमने कहा कि क्या देखो, अल्फा हाइड्रोजन आप उसमें देख लो। तो नंबर ऑफ सीओ ग्रुप देख लेते हैं पहले, इसमें कितने सीओ ग्रुप हैं, एक, इसमें एक, इसमें दो, इसमें दो, ठीक है, दोनों में दो दो सीओ ग्रुप हो गए। अब क्या देख लोगे, इनॉल जब बनाओगे इसमें इनॉल ग्रुप अधिक मैक्सिमम, तो इनॉल बनाओगे तो ये है, उसमें अल्फा एच है, देख लो तीन तीन छह, इधर कम है, तो आंसर क्या हो गया सेकंड। तो इनॉल कंटेंट किसका अधिक हो जाएगा, सेकंड का। ठीक है, समझ गए बात। इनॉल कंटेंट का एक ब्रीफ आइडिया। एरोमेटिक सबसे पहले, सबसे पहले aromatic, resonance, number of CO group, फिर alpha hydrogen generally. Next question, lactic अम्ल निम्न में से कौन सी समानता दर्शाता है? क्वेश्चन, एक चीज फिर मैसेज हमने करने की कोशिश की है इस, इसमें कि लैक्टिक अम्ल एनसीईआरटी के कॉमन नेम का है। बच्चों इस बार मेरा मानना है कि क्वेश्चन बहुत उटपटांग नहीं आएंगे, एनसीईआरटी से कनेक्ट करके आएगा, और हमने भी यही कोशिश की है। कॉमन नेम जितने आप, जैसे आईयूपीएसी है, हर चैप्टर के पहले एक पेज है, उसमें ब्लॉक बने हुए हैं, ब्लॉक में एक तरफ कंपाउंड लिखा है, फिर कॉमन नेम, फिर आईयूपीएसी नेम, तो ऐसे कुछ भी करके आ सकता है। तो लैक्टिक अम्ल, तो पहले तो आपको लैक्टिक अम्ल क्या होता है आना चाहिए। तो लैक्टिक अम्ल C C O H H C S three और यहाँ ओ एच, ठीक है। अब देखिए ये क्या है, कायरल, कायरल है, तो एक कायरल कार्बन है, तो हमने पहले बा-, बात करी, एक कायरल कार्बन है तो क्या करोगे, ऑप्टिकल एक्टिव आइसोमर। तो ये क्या है, ऑप्टिकल Isomerism, ये आंसर था। तो लैक्टिक अम्ल ऐसे कई से हैं, malonic acid, maleic acid, malic acid, आप जितने कॉमन नेम हैं जनरली आप उसको एक बार को एनसीईआरटी के तो कम से कम आपको आने ही चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, rotation of plane polarised light is measured by, theoretical question है। प्लेन पोलराइज्ड लाइट याद करो कैसे बनाया जाता था, फिर उसमें निकोल प्रिज्म थी, फिर यहाँ पे पैरामीटर था, उसका नाम ही क्या होता है, पोलरीमीटर। तो इसका सीधे फैक्ट वाइज क्वेश्चन है, इसको याद रखना आपको क्योंकि आया हुआ ये भी, तो ठीक है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, dimethyl ether and ethyl alcohol are, structure isomer का क्वेश्चन है ये। आप सिंपल जब भी ऐसे दिया जाए इसको थोड़ी सी बात, डाईमेथिल ईथर कॉमन नेम जानबूझ के लिखा गया है कि डाईमेथिल ईथर लिख दिया। Ethyl alcohol C two H five ethyl हो गया और ये एल्कोहल, ठीक है। अब डाईमेथिल ईथर, डाईमेथिल ईथर है, कितने कार्बन है, दो, दो कार्बन है, छह हाइड्रोजन है, एक ऑक्सीजन है। इसमें देख लो दो कार्बन, छह हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन, यही तो है, बोलिए। तो जब ये है तो आपको कार्बन सेम है, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम हो, ध्यान सुनना स्ट्रक्चर, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम हो, एक में रूट चेन कुछ और की हो, दूसरे में रूट चेन कुछ और की हो, तो वो हो गया चेन Isomerism. मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है, एक में किसी फंक्शनल ग्रुप या डबल बॉन्ड या, या मल्टीपल बॉन्ड, इनकी पोजीशन डिफरेंट हो तो क्या हो गया पोजीशन। एक में कोई और फंक्शनल ग्रुप में, एक में कोई और फंक्शनल ग्रुप हो तो वो क्या हो जाएगा फंक्शनल Isomerism. इसमें क्या है ईथर और ये क्या है एल्कोहल, तो ये मैटर क्या हो गया फंक्शनल Isomerism. बार बार चीजों को क्वेश्चन नहीं उसके आगे पीछे की बात कर रहे हैं, आप उसको अपने ध्यान में रखना आपको। तो ये क्वेश्चन नंबर 16 हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 17।
C seven H nine N has how many isomerism form that contain a benzene ring. Question को आसान किया गया, लेकिन इस टाइप से भी क्वेश्चन आते हैं। कहा गया बेंजीन रिंग कंटेनिंग, ये नहीं कहा गया आपका आइसोमर, तो benzene ring C seven H nine N, तो आप पहला काम इसमें बेंजीन रिंग बना दीजिए। पहला काम क्या करना है, बेंजीन रिंग बना दिया। अब कह रहा है C seven H nine N, C H two N H two, दूसरा सी एस एन एच टू कर दिया हमने यहाँ पे, यहाँ पे कर दिया सी एच थ्री, ठीक, फिर एन एच टू कर दिया, ऑर्थो पे किया, अब क्या कर देंगे, मेटा पे कर देंगे, फिर एन एच टू कर दिया और कहां पे कर दिया, पैरा पे, फिर एन एच और यहां पे सी एच थ्री। अब इस टाइप क्वेश्चन तो ये बहुत फेमस क्वेश्चन है। एक बात ध्यान रखो, ऐसे भी क्वेश्चन पूछ ले कि बेंजीन रिंग कंटेनिंग में कितने टू डिग्री एमीन है, कितने वन डिग्री एमीन है, कितने थ्री डिग्री एमीन है, तो ऐसे भी क्वेश्चन को वो बना सकते हैं। तो यहां तो कितने बना दिए अपनों ने बेंजीन रिंग, मतलब आंसर कितने हो गए, फाइव। बोलिए सही है, कोई दिक्कत? बेंजीन रिंग कंटेनिंग, ऐसे कई सारे क्वेश्चन होते हैं, हम क्या याद दिलाएं क्लास की, तो C seven S seven C L करते थे, याद करो, फिर ओ एच वाला करते थे, फिर C S three C S three वाला करते थे, बात ध्यान है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18, प्रोपेनल और प्रोपेनोन। सिंपल प्रोपेनल लिख लो, C S three C S two C H O, one two three propanal, propanone C S three C O C S three, ये हो गया प्रोपेनोन, ये तो हुआ। अब इसमें कार्बन काउंट कर लो, कार्बन कितने हैं? तीन, इसमें कार्बन कितने हैं? तीन, हाइड्रोजन तीन दो पांच एक छह, हाइड्रोजन तीन तीन छह, ऑक्सीजन। एक में क्या है एल्डिहाइड, एक में क्या है कीटोन, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है, एक में कोई फंक्शनल ग्रुप दूसरा और एक में फंक्शनल ग्रुप दूसरा, कौन सा होगा बेटा? फंक्शनल Isomerism, सही है। Next question, question number 19, the number of optical isomerism.
C H three, C H O H, C H O H और सी एच ओ, सही है। नंबर ऑफ ज्योमेट्रिकल आइसोमर या नंबर ऑफ ऑप्टिकल आइसोमर, ये क्वेश्चन पूछता है। ज्योमेट्रिकल आइसोमर के फॉर्मूले आपको देखना है। यहाँ ऑप्टिकल आइसोमर है, अनसिमेट्रिकल है तो चाहे ज्योमेट्रिकल हो बेटा चाहे ऑप्टिकल हो, नंबर ऑफ ऑप्टिकल आइसोमर हो या नंबर ऑफ अनसिमेट्रिकल है ज्योमेट्रिकल, फॉर्मूला क्या होगा, टू की पावर एन मेडिकल में। तो एक कायरल कार्बन ये हुआ, एक कायरल कार्बन ये हुआ, ये तो हुआ। तो एन इक्वल टू कितना हो गया, टू, तो टू की पावर टू क्या हो गया, फोर। तो नंबर ऑफ ऑप्टिकल आइसोमर इसमें कितने हो गए, फोर। फॉर्मूला बेस्ड है, कोई खास बात नहीं है। क्वेश्चन आप देखते रहना, पॉज कर लो, क्वेश्चन है, एक मिनट टाइम लेके पहले खुद करके एक बार देख लो, फिर देखा क्या सोल्यूशन है, फिर उसके बाद से आगे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, फिर वही कहानी। Consider the structure given below, सही बात, स्ट्रक्चर देख लिया तुमने, स्ट्रक्चर देख लिया। अब इसमें देखो, अब नीचे वही दे रखा है, डायस्टोमर है मेरे में, सब चीज है। इनेंसोमर पता है आपको, mirror image but not superimposable, diastereomer neither mirror image nor superimposable. इसको आप हमारे ख्याल से इसको आप सीधा कर दो, सीधा कर दिया, कर दिया, सी एच डबल बॉन्ड कर दिया, यहां है सी एच थ्री, और जब इसको इधर ले आए तो ये हो गया आपका एच, और ये हो गया सी एच थ्री, ये हो गया सी एच थ्री, और ये हो गया एच। ऐसे इसको कर लेते हैं, C H three C H double bond, hmm, और जब ऐसे किया तो ये क्या हो गया एच सी एच थ्री, और ये क्या हो सी एच थ्री, और ये क्या हो गया एच। देखो मिरर, इनेंसोमर बहुत इंपॉर्टेंट चीज है इनेंसोमर, और इनेंसोमर में आपको देखना है mirror image but not superimposable. Mirror image दिख रहा है, देखो टक टक, सही है। इसको उठा के इस पर रखो, सुपर इंपोज हुआ नहीं हुआ, तो क्या हो गया आंसर, इनेंसोमर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ट्वेंटी वन। ट्वेंटी वन, निम्न संरचनाओं को देखें, क्या करें, इसको कंसीडर करना है, फिर नीचे बता देना है। हमने आपसे पहले किया, यहाँ इनेंसोमर, डायस्टोमर, कन्फर्मर, आइसोमर, आइडेंटिकल, ऐसी बातें करी गई हैं। बेटा इसमें आर एस आप देखो, मैं तो ये कहूंगा कि ऐसे कई कई कंफ्यूजन तो आर एस देख लो। आर एस में सीआईपी रूल लगाना पड़ेगा आपको। सीआईपी रूल पता है ना? First rule, higher atomic number है higher priority. I B R C L F, दो तीन चार, नंबरिंग करते हैं पहले। आई बी आर सी एल, ये है ना एटॉमिक नंबर वाला, I B R C L F, याद आया? ओ एन सी एच, याद आ रहा है? इसमें भी वन टू थ्री फोर, एक से कहां गए दो, इसमें एक से कहां गए दो, ठीक है, सही है। अब एक से दो गए, ठीक है ना, एक से दो किधर जा रहे हैं हम? दाईं तरफ, क्या हो जाएगा? आर। सबसे छोटा ग्रुप कहां पे है? हॉरिजॉन्टल, तो क्या हो जाएगा? एस। यहां एक से दो, भाई right side R, left side anti clockwise S. अगर सबसे छोटा ग्रुप है, याद करो सबसे छोटा ग्रुप याद आ रहा है आपको, ए के एम रूल क्या ना है, तो एक से दो दाईं तरफ आर, बाईं तरफ एस। अगर सबसे छोटा ग्रुप हॉरिजॉन्टल पे है तो आंसर में क्या करते हैं? चेंज। Are का क्या कर देंगे? एस, एस का क्या कर देंगे? आर। तो ये क्या हो गया आपका? एस। अब दोनों एस एस आ गया, मैटर क्या हो गया? आइडेंटिकल। बोलो भाई सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये फिर वही आर एस पे बात है, लेकिन इसमें पूछा गया है कि आर और एस बताना आपको। The R isomer among the following, ठीक है, इनमें कौन आर समावी है? तो बेटा आपको क्या करनी पड़ेगी? नंबरिंग, सीआईपी रूल से, सिंपल सी बात। हाँ, नंबरिंग के बाद दाईं तरफ है तो आर, बाईं तरफ है तो एस। देखते हैं, एक दो तीन चार, एक से दो किधर जा रहे हैं हम? लेफ्ट, लेफ्ट। मगर सबसे छोटा ग्रुप अगर जो हॉरिजॉन्टल पे है तो आंसर में क्या कर देंगे? चेंज। तो एस का क्या हो जाएगा? आर। तो पहला हो गया। फिर वन टू थ्री फोर, एक से कहां गए? दो, क्या आया? राइट साइड are. सबसे छोटा ग्रुप हॉरिजॉन्टल पे है? नहीं है, तो आंसर में कोई बदलाव नहीं करेंगे। वन टू थ्री फोर, एक से कहां गए? दो, क्या आया? आर। लेकिन सबसे छोटा ग्रुप कहां पे है? हॉरिजॉन्टल पे, तो आर का क्या हो जाएगा? एस। इसमें भी I B R C L F O N C, एक दो तीन चार, ये क्या आ गया? एस। ठीक है, तो आंसर कौन सा हुआ? फर्स्ट और सेकंड।
ठीक है, आर एस निकालने के लिए सिस्टमेटिक एक रूल ध्यान से सुन लो, सीआईपी रूल आपको आना चाहिए। CIP rule higher atomic number higher priority, ठीक है, I B R C L F O N C H, next अगले क्वेश्चन लिखा था हमने। फिर higher mass isotope higher priority, फिर आपको triple double single three degree two degree one degree ऐसे रूल बताए थे। रूल के बाद आप एक एम एक दो तीन नंबरिंग कर दी, दाईं तरफ गए तो आर, बाईं तरफ गए तो एस। ध्यान से देख लो कि सबसे छोटा ग्रुप कहीं हॉरिजॉन्टल पर तो नहीं है, अगर हॉरिजॉन्टल पे है तो आंसर में आर को क्या करना है एस, एस को क्या करना है आर। ठीक है, next question, of the isomeric hexane, the isomer that give the minimum and maximum number of monochloro derivative are respectively. इस टाइप क्वेश्चन भी आते हैं बेटा। आपको <clears throat> इसका एक सिंपल सी बात समझ लो कि कोई ऐसे कार्बन कार्बन है, क्लोरिनेशन करना है तो एक बार एच हटा के सी एल यहां लगाओ, एक बार एच हटा के सी एल यहां लगाओ, एक बार एच, लेकिन दोनों का नाम क्या हो जाएगा सेम, तो उसको कंसीडर आपको उसमें से एक ही लेना है। अगर दोनों सेम हो रहे हैं तो उसमें से सिर्फ क्या लेना है एक। तो यहां की बात है थ्री मिथाइल पेंटेन टू थ्री न्यूनतम अधिकतम टू थ्री डाई मिथाइल हेक्सेन, ऐसे सबके करेंगे। अबे देखिए इसको सी एस थ्री, हम दोनों स्ट्रक्चर लिख ले रहे हैं, पहले ही ऑप्शन को लेते हैं two methyl pentane, हम्म one two three four five, और दूसरा है two three C S three C H C S three C H C S three C S three. देख रहे हो आप, एक बार एच हटा के सी एल यहां लगा सकते हैं, एक बार यहां लगा सकते हैं, एक बार यहां लगा सकते हैं, एक बार यहां लगा सकते हैं और यहां भी लगा सकते हैं, ठीक है ना। इसमें सिर्फ यहां और ये तो सेम हो जाएगा, क्यों, ये और ये तो सेम ही हो गया, और एक बार यहां, हम्म करने को यहां भी आप लगा सकते हो, ठीक है ना। तो इसमें सिर्फ दो ही बनेंगे, इसमें मैक्सिमम, तो इसमें पूछा है मिनिमम, तो ये आ गया आपका मिनिमम और ये आ जाएगा आपका मैक्सिमम, और ऐसा आंसर फर्स्ट ना होके क्या हो जाएगा फोर्थ। बात समझ गए, एच हटा के हम सीएल लगा रहे हैं, उसके बाद अपने देख ले रहे हैं कौन सा होगा। इस सब में पहले ऑप्शन से अपने को पता चल गया। नेक्स्ट 24, निम्नलिखित में कौन सा एक ज्यामितीय समानता प्रदर्शित करता है? निम्नलिखित में कौन एक, which compound show geometrical isomerism, यही बात है। ऑप्शन में चलते हैं, हमने कहा ज्योमेट्रिकल आइसोमर बेटा देखना हो तो एक कार्बन पे देख लो, दोनों तरफ डिफरेंट ग्रुप लगे हो तो वो ज्योमेट्रिकल आइसोमर। पहले ऑप्शन देखो one two dibromopropene C S three वन टू डाइब्रोमोप्रोपीन, सही है। तो वन टू डाइब्रोमोप्रोपीन, तो इस कार्बन पे डिफरेंट ग्रुप है, ये बैलेंस ये हटा देते हैं, ठीक है, वन टू डाइब्रोमो। इस कार्बन में देखो डिफरेंट ग्रुप है, इस कार्बन में डिफरेंट ग्रुप है, इसलिए क्या शो करेगा ये जी आई। पहला आंसर ही हो गया, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं 26। याद करो तो अभी हम लोगों ने पीछे क्वेश्चन किया होगा, उसमें से क्वेश्चन बता दें कौन सा। क्वेश्चन नंबर 5, जहां पर हमने इसकी डिटेल बात करी थी कि सबसे अधिक स्टेबल कौन है, तो सबसे अधिक anti Gauss partial eclipse full eclipse. Anti वही स्टेगर्ड में गाउस का एंटी का, तो एंटी गाउस, तो इसमें आंसर आपका हो गया ये वाला स्टेगर्ड, इक्लिप्स तो नहीं, स्टेगर्ड फिर गाउस फिर इक्लिप्स, तो वही बात है, बात कर चुके हैं इस पे। Next question, question number 26, C four H eleven N में कितने प्राइमरी, देखिए बहुत एक सिंपल सी बात सुनिए, प्राइमरी एमीन अगर देखिए सी एच थ्री, जल्दबाजी में बच्चे कई बार, ऐसा नहीं कि उनको आता नहीं है, ये, ये आता है, ये बिल्कुल अपने मानते हैं आता है, लेकिन जल्दबाजी में ये 1 डिग्री एमीन है कि 3 डिग्री है, 1 डिग्री, समझ गए बात, तो 1 डिग्री में है। अगर किसी कंपाउंड में NH2 group है तो 1 डिग्री, उसमें कार्बन से नहीं देखते, NH2 है तो 1 डिग्री, NH है तो 2 डिग्री, N है तो 3 डिग्री। तो अगर किसी कंपाउंड में NH2 1 degree, 2 degree, 3 degree हो गया, तो हमें यही तो बनाना है। आ जाओ, कितने, तो पहले सिंपल ले लिया, 1 2 3, बोलो ले लिया, फिर नेक्स्ट ऐसे ले लिया, बोलो, फिर नेक्स्ट 4 यहाँ 2, फिर नेक्स्ट ऐसे लिया, बोलो, सही है, फिर नेक्स्ट ऐसे ले लिया, और कोई बनेगा नहीं, तो आंसर क्या हो जाएगा 4, मैक्सिमम वही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा ज्योमेट्रिकल आइसोमर शो करेगा? सीधे आप देखो, एक कार्बन पे सेम ग्रुप लगा हो तो वो ज्योमेट्रिकल आइसोमर शो नहीं करेगा। तो अब इस कार्बन की बात करते हैं, देखो इस कार्बन पे क्या लगा है, डिफरेंट ग्रुप, तो ये जीआई शो करेगा, इस पर डिफरेंट लग गया, इस पर डिफरेंट लग गया, ये जीआई शो करेगा, बिल्कुल करेगा, ये नहीं करेगा, ये करेगा, यहां से करेगा लेकिन यहां से नहीं करेगा, तो ये नहीं करेगा, ये करेगा, ये भी करेगा। देखो डिफरेंट है, तो अपने से क्वेश्चन ये पूछा है ना कि कौन ज्योमेट्रिकल आइसोमर शो नहीं करेगा, तो आंसर कौन सा होगा? सेकंड होगा आंसर। ये जी आई शो करे, डिफरेंट ग्रुप लगे हैं तो जी आई शो करेगा, सेम लगा होगा तो जी आई शो नहीं करेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 28, थ्योरेटिकल क्वेश्चन है ये, बायोमोलिक्यूलर क्वेश्चन, मेन तो एनसीईआरटी में बायोमोलिक्यूलर में दे रखा है, लेकिन Isomerism है। अल्फा डी ग्लूकोज और बीटा डी ग्लूकोज याद करो, ऐसे था, हाँ याद आ रहा है, H O H, O H और एच, तो ये दोनों क्या है? एनोमर। और एपीमर याद करो ऐसे होता था ना, अपना मकसद है कि पुराना आपको रिवाइज करें। यहां पे अगर जो डिफरेंट ग्रुप लगे होंगे तो वो क्या होगा? एपीमर। ये दोनों क्या होंगे? एपीमर। और साइक्लिक स्ट्रक्चर में जब ये मैटर होगा तो उसको क्या कहेंगे? एनोमर। ठीक है, तो आंसर इसमें क्या हो गया? सेकेंड। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन देखते हैं 29, the number of stereo isomer possible of a compound of the molecular formula. ठीक है, ये फॉर्मूला दे रखा है अपने को और हमसे पूछ रहा है स्टीरियो आइसोमर। स्टीरियो आइसोमर बेटा जानते हो कई बार ऐसा होता है कौन स्टीरियो आइसोमर शो करेगा, और उसमें तो हमें देखना है कौन ज्योमेट्रिकल ऑप्टिकल शो करता है, यही बात देखनी है। तो ये हमारा सी एच थ्री देखना इधर, C H double bond C H C H O H M E. देखो अपने क्लास में भी भाई बच्चे पागल रहते हैं सर उसके कितने आइसोमर बनेंगे, उसके कितने आइसोमर बनेंगे, ऐसा कब होगा वैसा कब होगा, सिमेट्रिकल दे रखा होगा। अभी तक जो PMT का आप पेपर देखो, अब वो समय रहा नहीं, हो सकता है देखो एग्जाम जुलाई में हो जाए तो ठीक ही है, अब उतना टाइम बचा नहीं है। तो आप सिंपल जो बात कर रहे हैं, अभी तक जो क्वेश्चन आए हैं इस लेवल के आए हैं, क्वेश्चन आएंगे वही पंद्रह सिंपल से, और सिंपल ही बच्चे गलत करके आते हैं। टफ तो गलत, टफ की तो डर के मारे उसे सिंपल को देखते नहीं है। तो इसमें पूछ रहा है स्टीरियो आइसोमर, तो आप देख लो कौन जीआई शो कर रहा है, कौन ऑप्टिकल आइसोमर शो कर रहा है। ये डबल बॉन्ड जीआई शो करेगा और ये है कायरल, तो इसमें number of stereo N equal to कितना हो गया? टू। त्रिविम समानता की संख्या अनसिमेट्रिकल है तो हमने कहा एक ही फॉर्मूला लगेगा भैया, कौन सा? टू की पावर एन, टू की पावर टू क्या हो गया? फोर। ठीक है, आंसर आपका हो गया फोर। नेक्स्ट थर्टी नंबर क्वेश्चन है, बहुत शानदार कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है ये। इनेंशियोमर की <clears throat> बातें अपने दो तीन क्वेश्चन में किए, उसका एक थ्योरेटिकल मैटर दे रखा है। किसी प्रकाशिक सक्रिय यौगिक में डी तथा एल प्रतिरूपियों की के किस गुण में अंतर होता है?
तो ध्यान करो, इन में आपने लिखाया गया होगा कि इसकी फिजिकल प्रॉपर्टी और जनरली केमिकल प्रॉपर्टी क्या होती है, सेम। इसीलिए, इसीलिए बेटा ध्यान सुनना, इसीलिए इससे फ्रैक्शनल क्रिस्टलेशन और डिस्टिलेशन से अलग नहीं कर सकते थे, डायस्टोमर को कर सकते हैं, क्योंकि और जो ज्योमेट्रिकल आइसोमर शो करेगा वो डायस्टोमर। बातों को ध्यान दो, जो geometrical diastereomer, geometrical isomer diastereomer show करते हैं, इनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज डिफरेंट होती है, तो इसे फ्रैक्शनल क्रिस्टलेशन डिस्टिलेशन से अलग कर सकते हैं। ध्यान है। अब इसमें हमने एक चीज बोली कि फिजिकल प्रॉपर्टी सेम होती है, जनरली केमिकल, सभी केमिकल प्रॉपर्टी इसकी सेम नहीं होती है। क्या डिफरेंट होता है? अगर जो the rotation of plane polarized light, extent of rotation different होता है। अगर एक प्लस ए डिग्री है तो दूसरा क्या होगा, माइनस ए डिग्री। ऐसा भी क्वेश्चन आया है कि कंपाउंड इसके डी रोटेशन में प्लस थर्टी सिक्स डिग्री है तो दूसरा क्या होगा, माइनस थर्टी सिक्स डिग्री। तो बॉइलिंग मेल्टिंग पॉइंट, क्योंकि फिजिकल प्रॉपर्टी है, फिजिकल प्रॉपर्टी है, चेंज कहां होगा, there rotation of plane polarise light. Okay, बहुत इंपॉर्टेंट बात। कोई कहे कि सभी केमिकल ना, एक्सटेंट ऑफ रोटेशन क्या होता है, डिफरेंट होता है। यहां बात बता दी एक प्लस ए, ऐसे कोई कह दे एक प्लस फिफ्टी टू डिग्री है, दूसरा क्या होगा, minus fifty two degree. Next, glucose के लिए प्रकाशिक समावेश की संख्या, ग्लूकोज का फिर हम ध्यान दें भाई, बड़ा इंपॉर्टेंट मैटर है। ग्लूकोज में कायरल कार्बन आप सिंपल दिया है तो इसमें ओपन स्ट्रक्चर, और एक आपको ध्यान रखना है किस पे, साइक्लिक स्ट्रक्चर, दोनों में ऑप्टिकल आइसोमर, IT वगैरह में भी क्वेश्चन इस पे आ चुका है साइक्लिक। तो C H O, C H O H, C H O H, C H O H, C H O H, C H two O H, एक दो तीन चार, एन इक्वल टू क्या है फोर, टू की पावर फोर क्या हो गया सिक्सटीन। और इसका स्ट्रक्चर बना के देखना, इसका एक साइक्लिक स्ट्रक्चर भी उसमें शायद बना के देखना आप, एन जो कायरल कार्बन होगा उसमें शायद होगा फाइव, तो number of optical cyclic structure में अगर पूछा जाए तो कितने हो जाएंगे, टू की पावर फाइव। याद आ रहा है बेटा? ऐसे फ्रक्टोज में आपका तीन, तो साइक्लिक स्ट्रक्चर में एक बढ़ जाएगा। क्लियर? नेक्स्ट आ जाते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका नाइट्रो किस प्रकार का है। जब ऐसी बात है तो नाइट्रो में एथेन लिख के देख लो ना, C H three C H two N O two, nitroethane. अब देखो एन ओ टू के ठीक बगल में कार्बन पास हाइड्रोजन हमने याद दिलाई थी Isomerism, तो यहां से एच, तो ये हो गया C H three C H double bond N O H, और यहां क्या ये है नाइट्रो, और ये क्या है, नाइट्रो कंपाउंड है ना, और ये उसका क्या बन गया, टॉटोमेरिज्म बन गया। नाइट्रो, इसको कई लोग बोलते हैं एसी नाइट्रो, तो एसी नाइट्रो। तो आपका आंसर क्या हो गया, थर्ड। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। 33, निम्न में किस यौगिक को प्रकाशिक क्रियाशील माना जाता है? मतलब बेटा क्या है, क्या देखोगे आप, ऑप्टिकली एक्टिव। और ऑप्टिकली एक्टिव देखने के लिए कि आप क्या देखोगे, किसमें क्या है, कायरल कार्बन है। ठीक है, तो कायरल कार्बन फर्स्ट में तो दिख नहीं रहा, सेकंड में नहीं है, थर्ड देखो C H three C H two, ठीक है, सी एच बी आर, और ये क्या है, सी एच ओ। ये तो क्या हो गया, कायरल, कायरल हो गया, तो हम ये क्या हो गया, ऑप्टिकली एक्टिव। बोलो कोई दिक्कत? हमने कहा ना ऑप्टिकल एक्टिव देखना है, देखो सीधा chiral. Butane two three diol, butane O H, ये सिमेट्रिक आ गया भाई, अच्छा क्वेश्चन है ये। वैसे तो आप चाहो बना के देखो, लेकिन मेडिकल में इतना नहीं। अपने को n equal to क्या है, टू, फॉर्मूला लगा दो, टू की power two minus one, two की power two by two minus one. Formula यहाँ लिख दे रहे हैं सिमेट्रिकल के लिए, ऑप्टिकल आइसो टू की power n minus one plus two की power n by two minus one, ये लिख दिया हमने फॉर्मूला भी, देख लेना आपने। तो टू की पावर वन, टू की पावर जीरो, तो टू प्लस वन, आंसर क्या हो गया, थ्री, फर्स्ट आंसर सही है। नेक्स्ट आईपीसी नेम का सिंपल सा क्वेश्चन है, इसमें तो कोई दिक्कत है नहीं। आईपीसी नेम नंबरिंग कर लो, वन टू थ्री फोर फाइव, सही है, नंबरिंग कर लिए। नंबरिंग जो अपनी सत्रह की सीरीज है उसमें जो ऊपर वहीं से नंबरिंग करनी है। सी एच ओ है, फंक्शनल ग्रुप कंटेनिंग कार्बन है। अब जहां से नंबरिंग की है, जो चीज है अपना मेन ऊपर है जो, उसकी तो क्या लिखेंगे, सफिक्स। क्या लिखेंगे बेटा, सफिक्स। इसकी क्या लिखेंगे, प्रीफिक्स। बोलो तो four hydroxy two methyl, four hydroxy, इसकी क्या लिखनी है, प्रीफिक्स, टू मिथाइल, और ये क्या है, पेंटेनल। तो आंसर क्या हो गया, सेकंड। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं।
आईपीसी का क्वेश्चन आता है, भगवान से दुआ करो कि आईपीसी क्वेश्चन आए, आसान होगा, हर बच्चे का सही होता है। आईपीसी की जब भी क्वेश्चन कोई बहुत टफ क्वेश्चन नहीं आते। अब ये इस कॉन्सेप्ट पे PMT ने कम से कम नहीं दिया होगा तो तीन बार चार बार इसको चार बार तो दिया है इस कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन, और कॉन्सेप्ट नहीं तो सिग्मा पाई। तो अगर इसकी इसका नाम देखा जाए तो PMT के अगर जो पंद्रह साल पेपर में चार पांच बार इसका जिक्र है इस कंपाउंड का। क्यों जिक्र क्यों है? क्योंकि ये एनसीईआरटी में है, इसका एनसीईआरटी में एक पेज में इसके बारे में पूरी डिटेलिंग बताई गई है। क्या डिटेलिंग? अगर double bond triple bond same number पे है तो नंबरिंग कहां से करेंगे? डबल बॉन्ड पे, अन्यथा नंबरिंग उधर से करेंगे जो नजदीक होगा। तो इधर से नंबरिंग करो ट्रिपल बॉन्ड एक नंबर, इधर से नंबरिंग करो डबल बॉन्ड एक नंबर, तो एक दो तीन चार पांच छह, तो इसका नाम हो जाए hex one ene five yne, तो वन हेक्सीन फाइव आइन, यही आंसर है इसमें। डिटेल बोल दिया हमने डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड के क्या कॉन्सेप्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी PMT में आया, वो भी आया है, ये भी PMT में आया क्वेश्चन है। COCl one two three four five two three dimethyl pentanoyl chloride, बिल्कुल सफिक्स ऑयल क्लोराइड होगा, तो two three dimethyl pentanoyl, COCl है ना, कीटोन मत गिन लेना भाई कि वन कीटो ये सब नहीं है, ये COCl पूरा एक ग्रुप है, तो two three dimethyl pentanoyl chloride. Answer क्या हो गया आपका? सेकंड। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी एट है, बहुत सिंपल, बहुत, ये भी PMT में आया क्वेश्चन। हमें ये भी दिखाना है कि आपको देखो क्वेश्चन आ कैसे रहे PMT में, ये सब PMT का क्वेश्चन है। अब आइसो नियो इस सब चीज के बारे में थोड़ी सी बात बता दें। अगर सेकेंड लास्ट कार्बन पे, अगर सेकेंड लास्ट कार्बन पे, सेकेंड, ये तो लास्ट हो गया, ये है सेकेंड लास्ट, अगर सेकेंड लास्ट कार्बन पे एक सी एच थ्री ग्रुप लगा है तो यूज करते हैं आइसो। अगर सेकेंड लास्ट कार्बन पे ये है सेकेंड लास्ट और ये क्या है सेकेंड लास्ट, दो सी एच थ्री ग्रुप लगा है तो यूज करते हैं नियो। इसका यूज करेंगे आइसो, you use करेंगे नियो। तो देख लो ये तो हो गया आपका नियो, क्योंकि भाई आइसो आ चुका है PMT में, आइसो तो आ चुका है PMT में, समझ गए। नियो पूछ ले तो ये आपका है नियो, सेकेंड लास्ट नियो, एक दो तीन चार, नियो ब्यूटाइल। अगर ये हम कार्बन कर दें तो क्या लिखोगे, नियो पेंटाइल। ऐसे देखो एक कार्बन, ठीक है ना, ये ऐसे ही तो लिख सकते हो यार, यही तो है लिखा, थोड़ा टेढ़ा करके लिख दिया यार, हाँ यही तो है। तो आइसो एक दो तीन चार, आइसो लगा दिया और सभी कार्बन काउंट कर लिया तो आइसो ब्यूटाइल। आंसर क्या हो गया सेकंड। बोलो नेक्स्ट क्वेश्चन, आंसर इसका सेकंड है। हाँ, फिर थर्टी नाइन क्वेश्चन क्या है, थर्टी नाइन आईयूपीएसी नेम है, सिंपल नंबर। अब देखो नंबरिंग कहां से आप करोगे, सीएन से। नंबरिंग कहां से करोगे, सीएन से। बात समझ गए। थर्टी नाइन सीएन से नंबरिंग करके देखते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, क्या लिखा है भैया देखो, टू और थ्री पे क्या है, टू और फोर पे डाईमिथाइल, तो टू फोर है ना, इसमें टू फोर सही नाम तो इसका होना चाहिए, two four dimethyl pentane nitrile, two four dimethyl pentane nitrile, two comma four dimethyl pentane nitrile. अब इसमें कोई ऑप्शन ऐसा है नहीं, तो टू फोर डाईमिथाइल साइनोपेंटेन, ठीक है ना, ठीक है, two four dimethyl pentane nitrile इसका करेक्ट नाम ये लिख लिया। अब उसमें ऑप्शन नहीं है तो इस पे मामला जाता है। अब इसमें हमें अगर मान लो कि आ ही जाता तब इसमें टिक कर, लेकिन ये मेन है, ठीक है। नेक्स्ट कर देते हैं, बात समझ गए। टू फोर डाईमिथाइल पेंटेन nitrile इसका मेन नाम है, टू फोर। अब इसमें तो ऐसा कोई ऑप्शन है नहीं तो इसलिए उसका, लेकिन ये अपना ध्यान रखना। नेक्स्ट चालीस नंबर, ये भी एनसीईआरटी से लिया, लगभग फोर्टी नंबर क्वेश्चन है। नंबरिंग कर दो, वन टू थ्री, क्या है, थ्री मेथिल साइक्लोहेक्सीन, सिंपल सी बात है। थ्री पे क्या लगा है, मेथिल, तो थ्री मेथिल साइक्लोहेक्सीन, ठीक है, बोलो three methyl cyclo, three methyl cyclohexene, बोलो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। हाँ, forty one, freon one one four used in refrigerator and air conditioner is one two di, ठीक है, तो इसका नाम ही होता है, देखो फ्रेऑन C B A, C मतलब number of carbon minus one, B मतलब number of hydrogen plus one और ए मतलब नंबर ऑफ फ्लोरीन। यहां थोड़ी सी एक बात कर लेते हैं, छोटा सा, जो एनसीईआरटी में C F two C L two, ठीक है। अब इसका कोई पूछे इसका नाम तो हम पहले लिख देंगे फ्रेऑन। अब देखना इधर, अब आराम से देख लो, फ्रेऑन सी बी ए, सी मतलब क्या है, नंबर ऑफ कार्बन माइनस एक, कार्बन कितना है एक, एक में से एक घटाओ क्या आ जाएगा जीरो। बी क्या है, number of hydrogen plus one, ठीक है, हाइड्रोजन कितने इसमें एक, एक जोड़ दिया, हाइड्रोजन इसमें कितना है जीरो, तो एक जोड़ दिया एक हो गया, और फ्रेऑन जीरो वन टू। इसी प्रकार हमसे ये कहा है, ये तो हमने थ्योरी बता दी आपको, ये क्या बताई, थ्योरी बता दी आपको। अब यहां पे बात करते हैं कि फ्रेऑन वन वन फोर का नाम इसमें कौन सा है। ऑप्शन में चले जाते हैं भाई, पहले ही ले लो, इसमें कार्बन कितने हैं दो, तो फ्रेऑन तो लिखना है, और फ्रेऑन सी बी ए कार्बन संख्या दो कार्बन है, एक घटा दिया एक है। बी नंबर ऑफ हाइड्रोजन कितने हैं, एक है, तो इसमें एक जोड़ेंगे तो आएगा नहीं आएगा, तो मतलब ऑप्शन तो दो आ जाएगा, तो ये हो गया मामला आपका गड़बड़। ऐसे सेकंड देखिए, नंबर ऑफ कार्बन हाइड्रोजन, इसमें भी नहीं होगा। थर्ड देख लो, नंबर ऑफ कार्बन आ गया, फ्रेऑन थर्ड में देखते हैं, freon number of carbon minus one आ गया, हाइड्रोजन इसमें कितने हैं जीरो, एक जोड़ दिया तो वन आ गया, फ्लोरीन कितने हैं एक दो तीन चार, इसका नाम आया फ्रेऑन वन वन फोर। देख रहे हो बात, तो आंसर क्या हो गया थर्ड। नेक्स्ट करते हैं आईयूपीएसी नेम, सिंपल आपकी नंबरिंग कर दो, हम्म, एक दो तीन चार पांच, ठीक है। तो two methyl two four pentane diol, two methyl two comma four pentane diol, कोई बड़ी बात नहीं है। इसकी कहानी वन टू थ्री आपको याद है, फंक्शनल ग्रुप कंटेनिंग कार्बन, ध्यान होगा हमने कहा था या तो तीनों को लो या तीनों को छोड़ दो। पहले जब, क्योंकि ओल्ड नेम में तीनों को नंबरिंग ऐसे करते थे एक दो तीन चार पांच, इसका लिख देते थ्री साइनो और इसका सफिक्स लिख देते थे, लेकिन अब तीनों को छोड़ना है तो propane one two three, propane one two three ऑप्शन कहाँ है? कार्बोनाइट्राइल, ये सही है, कार्बोनाइट्राइल। तो आंसर क्या हो गया? थर्ड। इसको बेटा सही कर लेना, हिंदी में कार्बोनाइल लिखा है ना, ये हो गया कार्बोनाइट्राइल, सही है। तो आंसर इसमें हो गया थर्ड। या तो तीनों को लो, यहाँ पे कुछ भी चेंज, देखो PMT ने यहाँ सीएचओ करके दे रखा है, CONH2 भी हो सकता है, सीओएच भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, फंक्शनल ग्रुप कंटेनिंग कार्बन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंपल सी बात है, C H three C H C H three C H double bond C H C H three, hmm one two three four five, देख लो, four methyl two pentene, answer कौन सा हो गया ये। नंबरिंग में कोई दिक्कत, डबल बॉन्ड इधर नजदीक था तो इसलिए नंबरिंग यहां से कर ली। नेक्स्ट हम्म फोर्टी फोर कहां से करोगे आप? फोर्टी फोर नंबरिंग डबल बॉन्ड से कर देते हैं, वन टू थ्री फोर, ये है ना, तो इसका नाम क्या होगा? टू एथिल, ठीक है, दो नंबर पे क्या है? C two H five, two ethyl three methyl, two ethyl three methyl but one ene, answer क्या हो गया? सेकंड। टू पे एथिल है, C two H five, two ethyl लिख दिया, थ्री पे सी एच थ्री है, मेथिल लिख दिया, ब्यूट वन इन। अब इसमें भी ऐसे दे के नाम आपसे क्वेश्चन वगैरह पूछे जाए कि sigma pi bond, number of pi bond, ऐसी चीजें तो आपको ध्यान रखना है। पाई बॉन्ड, पाई इलेक्ट्रॉन, ये सब क्वेश्चन पूछेंगे भाई। यहां है, सिंपल सा है इसमें, हाँ एन पे क्या लगा है? सी एच थ्री, तो नाम क्या हो गया? N comma N dimethyl cyclopentane carboxamide. ध्यान से सुनो भाई, अगर जो फंक्शनल ग्रुप में एमाइड दो बार से अधिक हो, तीन बार जोड़ा हो, मान लो ऐसे चेन में अभी किया था ना, C C C C N S two ऐसे लगा हो, C N S two C N S two ऐसे लगा हो यहां पे, या रिंग से सीधे जुड़ा हो, रिंग मतलब ऐसे सीधे जुड़ा हो एमाइड, तो ऐसे रिंग से सीधे जुड़ा ना, तो स्पेशल सफिक्स यूज करते हैं कार्बोक्सामाइड, ठीक है। तो N N dimethyl cyclopropane carboxamide, बोलिए सही है। नेक्स्ट 46, 1 2 3 4 5 6, सिंपल सी बात, नंबरिंग सी एच ओ से कर दी, three keto two methyl hex five enal, three keto two methyl hex five enal, simple है, ये भी आया क्वेश्चन है, सब फेमस बातें चलने भाई आईपीएससी में, इसमें तो कोई लफड़ा नहीं। नेक्स्ट नंबरिंग देख लो बस, लंबी चेन लेनी है, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस, बोलो सही है। तो five six diethyl three methyl dec four ene, answer क्या हो गया? सेकंड। बोलो next forty eight, number of primary secondary का नियोपेंटेन, नियोपेंटेन ये आपका कहा था ना सेकंड लास्ट का पे ये सी एच थ्री, ये है आपका नियोपेंटेन। कहा था अगर सेकंड लास्ट कार्बन पे दो सी एच थ्री है तो वो क्या होगा? नियोपेंटेन, ठीक है। प्राइमरी ये क्या है? वन डिग्री, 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 ये क्या है? फोर डिग्री कार्बन, ठीक है। टू डिग्री इसमें कहीं दिख रहा है, थ्री डिग्री कहीं दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, तो आंसर क्या हो गया? थर्ड। वन डिग्री कार्बन कितने हैं? चार। फोर डिग्री कार्बन कितने हैं? वन। टू डिग्री थ्री डिग्री क्या है? Zero. Forty nine, forty nine number question, IUPAC name है, सीधे आप नंबरिंग कर दीजिए। नंबरिंग आप करेंगे, हम्म, लंबी चेन, एक तरफ एथिल है एक तरफ मेथिल है, तो नंबरिंग कहां से करोगे? एथिल से एक दो तीन चार पांच छह। बहुत सही कॉन्सेप्ट, एनसीईआरटी की सब बातें यार, ये एनसीईआरटी में दिया है, या फिर ऐसे भी हो, ये एनसीईआरटी का ही हूबहू लिख दे रहे हैं, ये है, ठीक है ना। इधर मिथाइल है इधर इथाइल है, तो एक ही नंबर पे उधर से नंबरिंग करो, मिथाइल इथाइल, तो नंबरिंग कहां से करनी है? इथाइल से। तो तीन नंबर इधर मिथाइल आ रहा था उधर इथाइल, तो three ethyl five methyl heptane. भैया ध्यान से सुन लो, इन सब पे एनसीईआरटी ने पेज भरा, आधा आधा पेज भरा हुआ है, तो इसलिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जल्दीबाजी में गलती नहीं करना, ये सब बताया है ना, वो देखना एनसीईआरटी में। थ्री मिथाइल, यहाँ ब्यूटाइल लगा के प्रोपाइल लगा के इसमें नाम लिख रहा है, यही अपना मकसद आप तक पहुंचाने का। Question number fifty, question number fifty, one two three four five six, two methyl cyclohexanone, simple है, टू पे क्या है मिथाइल और ये क्या है साइक्लोहेक्सेनॉन, कोई बड़ी बात नहीं इसमें। Next question, hmm C C L three C H two C H O, numbering कहां से करोगे बेटा? क्वेश्चन देख लिया, वन टू थ्री, सही है, सी एच ओ से numbering, three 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 trichloropropanal, answer कौन सा हो गया? फर्स्ट। तीन नंबर पे सी एल है, तीन बार है, तो थ्री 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 ट्राइक्लोरोप्रोपेनल।
इसके बारे में थोड़ी सी बता देते हैं। इसका आईयूपीएसी नेम है C S three C double bond O O C double bond O C S three. पहली बात तो ये क्या है, एनहाइड्राइड है, है ना। अब इसमें टोटल नंबर ऑफ कार्बन कितने हैं, फोर बाई टू करेंगे तो क्या आ जाएगा, टू। अब टू इसका क्या होगा, प्रीफिक्स। टू इसका मेन मूल रूट वर्ड मेन होगा वो टू होगा। तो टू के लिए क्या होगा, इथेन, इथेन लिख दिया। और एनहाइड्राइड का सफिक्स क्या होता है, ओइक एनहाइड्राइड, तो इसमें क्या लगा दिया, ओइक एनहाइड्राइड, मतलब सिमेट्रिकल एनहाइड्राइड है। तो टोटल कार्बन आप देखो, सिमेट्रिकल एनहाइड्राइड है ना, टोटल कार्बन और बाई क्या कर दो, टू। अगर ये तो हो गया तो आंसर इसका क्या हो गया, इथेनोइक एनहाइड्राइड। ये क्वेश्चन काम हो गया। अब हम तुम्हें आगे इसका एक्सटेंड बता रहे हैं। मान लो यही ऐसे हो, सी ओ ओ सी ओ एच, तो इसको अलग करना, इसको अलग करना, ये हो गया दो कार्बन इथेनोइक, एक कार्बन मेथेनोइक एनहाइड्राइड, तो इसका नाम होगा इथेनोइक मेथेनोइक और ये क्या हो गया, एनहाइड्राइड। बोलो सही है। तो इसका नाम इथेनोइक मेथेनोइक एनहाइड्राइड वो, लेकिन इसमें सिमेट्रिकल है इसलिए इसका आंसर क्या हो गया, सेकंड। नेक्स्ट सिंपल सा है, C S three C H O H C S two C S two C O O H, one two three four five, simple सी बात है। इसका तो क्या लिखेंगे बेटा, सफिक्स, इसका क्या लिखेंगे, प्रीफिक्स। तो फोर हाइड्रोक्सी, ध्यान से देखो ये क्वेश्चन ऐसा नहीं कि तुम्हें इसका आईयूपीएसी नेम ही आ जाए, ये भी आ सकता है कि इसका आईयूपीएसी नेम देके पूछ ले इसमें नंबर ऑफ केरल कार्बन। तो फोर हाइड्रोक्सी पेंटेनोइक एसिड, कौन सा आंसर हो गया, फर्स्ट। ठीक है, इसको पहले ओपन करके लिख लेना, C S three C H C H two C S three C H two C H C H three C O O H. बेटा नंबरिंग कहां से करोगे, कहां से करोगे, functional group containing carbon C O H, एक दो तीन चार पांच छह, यही तो है। ठीक, अब देख लो क्या नाम है, टू और फोर पे क्या है, मिथाइल, तो कौन सा होगा, फिफ्टी फोर, हाँ टू फोर पे क्या है, मिथाइल, तो क्या हो गया नाम, two comma four dimethyl hexanoic acid. देखो टू पे मिथाइल है, फोर पे मिथाइल है, तो two comma four dimethyl hexanoic acid, answer क्या हो गया, सेकेंड। नेक्स्ट, सिंपल सी बात है, इपॉक्सी। हाँ यहाँ पे हम थोड़ी सी बात बताएंगे क्योंकि एक बार ये बच्चों ने काफी गलत किया था। C H C H two O one two three four, क्या नाम हो गया? One two epoxy, one two epoxy butane. गौर करना, वन टू इपॉक्सी ब्यूटेन। अगर यही तो आंसर क्या हो गया? फर्स्ट। ये तो हो गया। गलत क्या किया है बच्चों ने, ये ध्यान देना। अगर मान लो ऐसे हो वन टू थ्री फोर फाइव, तो इसका नाम क्या होगा? वन फाइव इपॉक्सी पेंटेन, ना कि साइक्लो। ध्यान है। Next, hmm, P H C H two C O O H one two two phenyl, two phenyl ethanoic acid. हम इस पे अब रिंग पे नहीं जा सकते, ध्यान से सुन लो। इस पे आ गए वन टू, अब इस रिंग पे नहीं जाएंगे, तो two phenyl ethanoic, ethanoic acid कौन सा है? थर्ड। 56 का आंसर हो गया थर्ड, सही है। नेक्स्ट, इसको खोल के लिख लो, C S three C O C H C S three C S three, numbering one two three four, यही तो है। बोलो भाई, 57 सही है। तो 57 3 पे क्या है? मेथिल, तो 3 मेथिल 2 ब्यूटेनोन, आंसर क्या हो गया? फर्स्ट। क्यों भाई, सही है। नेक्स्ट, हम्म, अगर देखो भाई यहां पे है ऐसे सिंपल, Cl है Br है, नंबरिंग कहां से करोगे? Br से। यहां दो Cl लगा दे, नंबरिंग कहां से करोगे? Cl की तरफ से। ये है, अब ये ठीक है, और यही डबल बॉन्ड नहीं रहता तो नंबरिंग कहां से करते? Br। लेकिन सीरीज में डबल बॉन्ड और हैलोजन में नंबरिंग कहां से करते हैं? डबल बॉन्ड से, इसलिए इसमें नंबरिंग यहां से। JEE मेन का क्वेश्चन है ये, 3 4 5 6, बोलो भाई। तो 3 ब्रोमो 1 क्लोरो साइक्लोहेक्सीन, ध्यान से सुन लिया बात। Cl है, Br है, नंबरिंग Br से, हैलोजन है। भाई PMT ने इस पे कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन पूछा है, ये देखो नंबरिंग कहां से? डबल बॉन्ड से। एनसीईआरटी के फेवरेट क्वेश्चनों में से है ये, तो आंसर अपना हो गया 3 ब्रोमो 1 क्लोरो, सही है। बोलिए भाई। नेक्स्ट, नामकरण की सिंपल सी बात है, इसमें कोई ऐसी नामकरण के आईपीसी पद्धति में जो क्रियात्मक समूह प्राथमिकता का सही क्रम है, सबसे ऊपर आता है सी ओ एच, फिर एस ओ थ्री एच, फिर next C O N H two C H O, यही है। नेक्स्ट, ये तो जानते हो ना, सत्रह की सीरीज है, वही है। C H O, C H two, C H two, C H two, C H two, C O O H, one two three four five six. अब ध्यान सुनो, अगर जो फर्स्ट वाला जो है उसका तो लिख देंगे सफिक्स, इसका फिर बता रहे हैं, इसका तो क्या लिखना है आपको सफिक्स, और इसका क्या लिखना है प्रीफिक्स, ठीक है। तो सिक्स पे क्या है सी एच ओ ग्रुप, तो उसका क्या लिखोगे फॉर्मिल, तो सिक्स फॉर्मिल, और ये क्या आपका हेक्सेनोइक एसिड, तो सिक्स फॉर्मिल, ठीक है, हेक्सेनोइक, हेक्सेनोइक एसिड। बोलो भाई, तो आंसर कौन सा आ रहा है आपका सेकंड, ठीक है। नेक्स्ट सी फोर एच टेन के आइसोमर, इसकी पूरी कहानी सुनो बेटा, ये एनसीईआरटी का ही मैटर है सी फोर एच टेन, हम इसके पूरे बताते रहे क्योंकि इसमें से कोई आ सकता है। यहाँ है कंपाउंड और यहाँ है नंबर ऑफ स्ट्रक्चरल आइसोमर, ठीक है। अब यहाँ सी फोर एच टेन है, ये तो सिंपल जो हमें दिया है, तो एक सिंपल ये बन जाएगा और एक सिंपल ये बन जाएगा, इसके अलावा और कोई बनेगा नहीं बनेगा, तो आंसर तो इसमें क्या हो गया सेकंड, ये बात तो है फर्स्ट आंसर। और कितने बनेंगे दो, लेकिन इसमें आगे और पूछ ले, मान लो पूछ लेता है सी फाइव एच ट्वेल्व, आया हुआ क्वेश्चन है, कितने बनेंगे तीन। सी सिक्स एच फोर्टीन कितने बनेंगे five. C seven H sixteen कितने बनेंगे nine. C eight H eighteen कितने बनेंगे एटीन। इसी टाइप से सी नाइन एच ट्वेंटी आप बना के देखना, इसके बनेंगे थर्टी फाइव, और C ten H twenty two इसके बेटा कितने बनेंगे सेवेंटी फाइव। यहाँ तो आपको बनाना है, आप एक बार बना के कंसल्ट करना सही है कि नहीं, लेकिन ये आपको ध्यान, क्योंकि ये पूरी, ये पूरा चार्ट कहाँ से है, एनसीईआरटी से है, इसलिए आपको इसको कंपलसरी ध्यान देना है। नेक्स्ट चलें, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन।
कौन चलावता प्रदर्शित करता है? टॉटोमेरिज्म इज एग्जिबिटेड बाय। तो मैंने पहले कहा था आपको टॉटोमेरिज्म में आप देख लो किसमें अल्फा हाइड्रोजन है, तो यहाँ NO2 और CNO यही NO group है, तो NO2 के ठीक बगल में कार्बन के पास हाइड्रोजन होगा तो वो टॉटोमेरिज्म शो करेगा। जैसे इसमें पहला नहीं, थर्ड है नहीं, सेकंड, आप देखो fourth option R C H two और यहाँ क्या है एन डबल बॉन्ड ओ, देख रहे हो यहाँ अल्फा हाइड्रोजन है ना, तो यहाँ हो गया R C H double bond N O H और ये ओ। तो कौन टॉटोमेरिज्म शो करेगा? फोर्थ, सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। हाँ दोस्तों 63 question, how many structure isomers are possible for a compound with molecular formula C three S seven C L. तो C S three C H two बना के देख लो इसको, C S two C L, एक तो ये बन गया, दूसरा C S three C H C L C S three, इसके अलावा कोई बनेगा? नहीं बनेगा। तो आंसर क्या हो गया? फर्स्ट। नेक्स्ट, ये भी बहुत शानदार क्वेश्चन है। डाइफिनिल मीथेन का अणुसूत्र निम्न है और इसका जब आप क्या करते हैं hydrogen replace by chlorine atom, तो कितने बनेंगे? ध्यान से देख लो, बहुत सिंपल सा है। एक बार तो आप यहां से रिप्लेस करोगे, इसका तो कोई थोड़ा नहीं, यहां से करना ही पड़ेगा आपको, H से। एक बार आप यहां से करोगे, अब देखो ये मैटर, ये मैटर, ये मैटर, ये मैटर, ये सेम ही है। दूसरा यहां से करोगे, ये चीज, ये चीज, ये चीज, ये चीज सेम है। और तीसरा कहां से करोगे? यहां। तो टोटल कितने? एक दो तीन चार। अब बेटा ये चीज और ये चीज सेम है, ये और ये सेम है, ये और ये सेम है, ये और ये सेम है, तो इसमें आंसर क्या हो जाएगा? फोर। अच्छा क्वेश्चन है ये, ध्यान से देख लो, ठीक है। नेक्स्ट, इसका नाम है बाईसाइकिल। ध्यान से देखो, यहां पे तो ये तो ब्रिज है, यहां पे तो अपने कर दिया ये, ठीक है ना। इधर देखो कितने कार्बन है, एक दो तीन चार, तो आप लिखोगे बाईसाइक्लो। क्या लिखोगे? बाईसाइक्लो। इधर कितने कार्बन? चार। इधर कितने कार्बन है? दो, एक दो। तो पहले बड़ी संख्या फोर, फिर टू लिख दिया, और फिर लिखोगे जीरो। अब टोटल नंबर ऑफ कार्बन दो, दो चार, दो छह, दो आठ, कितने हो गए? ऑक्टेन। बात समझ में आई कि एक एग्जांपल और बताएं, देख लो। मान लो ऐसे हो, ये है, तो ये तो हो गया आपका ब्रिज। अब यहां कर दिया, कर दिया। इधर कितने कार्बन है? वन टू थ्री फोर, और इधर कितने कार्बन है? वन। तो लिखोगे बाई साइक्लो, ये तो लिखना ही है, फोर वन जीरो, टोटल चार एक पांच दो सात, क्या हो जाएगा? हेप्टेन। बोलो सही है, समझ गए बाईसाइक्लो का नाम लिखना। नेक्स्ट, सिंपल से क्वेश्चन है, नंबरिंग कर दो, एक दो तीन, कोई बड़ी बात नहीं। Three three dimethyl one hydroxy, ठीक है, sixty six, three three dimethyl one cyclohexanol, ठीक है ना। तो आंसर कौन सा है? फर्स्ट। थ्री पे क्या लगा है? डाईमिथाइल, और ये क्या हो गया? साइक्लोहेक्सेनॉल। बात समझ गए ना इसका? नेक्स्ट चले आगे, यहां से नंबरिंग कर दी क्योंकि OH फंक्शन वन टू थ्री थ्री three dimethyl और ये साइक्लोहेक्सेनॉल। नेक्स्ट, एथेनॉल का समावेही है, तो एथेनॉल लिख लिया ऊपर C S three C S two O H, ये एथेनॉल है। अब एथेनॉल का समावेही है तो इसके क्या देखने पड़ेंगे आपको, इसका आइसोमर, तो इसको बना के देख लो। मेथेनॉल पहला ऑप्शन दे रहा है, मेथेनॉल नहीं है, मतलब जो कार्बन हाइड्रोजन इसमें होना चाहिए वही इसमें। दूसरा है इथाइल मिथाइल ईथर, दो दो ये हो जाएगा, तो आंसर क्या हो जाएगा? सेकंड। तो सिक्सटी सेवन का आंसर डाई इथाइल नहीं, डाई इथाइल ये तो मिथाइल है, डाई मिथाइल ईथर कौन सा है? ये है, तो आंसर कौन सा हो गया? फोर्थ, ठीक है ना। डाई इथाइल में तो कार्बन, जैसे डाई इथाइल लिखोगे ना तो C two H five O C two H five है, तो यहाँ कार्बन ही अधिक हो गए तो ये नहीं होगा, डाई मिथाइल ईथर जैसे ही है, तो आंसर क्या हो गया? फोर, सही है, देख लो बेटा। नेक्स्ट सी सिक्स एच फोर्टीन, अभी एक चार्ट बनाया होगा हमने सी सिक्स एच फोर्टीन, तो हमने बताया था C four H ten eight के दो, सी फाइव एच ट्वेल्व के तीन, सी सिक्स एच फोर्टीन के फाइव, सी सेवन के नाइन, सी एट एच एटीन के एटीन, सी नाइन एच ट्वेंटी के थर्टी फाइव और सी टेन एच ट्वेंटी टू के सेवेंटी फाइव, बात बताई थी। तो सी सिक्स एच फोर्टीन है, कितने हो जाएंगे? फाइव। चार्ट इसी में है, आगे किसी क्वेश्चन में होगा। बोलो भाई, नेक्स्ट चलते हैं। Sixty nine sigma, sigma pi bond, पहले क्वेश्चन शुरुआत, one single bond equal to one sigma, one double bond equal to one sigma, one pi, one triple bond equal to one sigma two pi. तो वन ब्यूटीन थ्री आइन, वन ब्यूटीन ये है, यहाँ एच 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 एच, हाँ, तो इसमें सिंगल बॉन्ड एक दो तीन चार पांच, तो पांच सिग्मा हो गए, और double bond one sigma plus one pi, और ट्रिपल बॉन्ड में one sigma plus two pi, total सात सिग्मा प्लस थ्री पाई। बोलो तो आंसर क्या हो गया? सेकंड।
इस क्वेश्चन को थोड़ा सा हमें बताना पड़ेगा। कह रहा है नंबर ऑफ पाई इलेक्ट्रॉन। एक बात सिंपल सी बात समझो आप कि pi electron one double bond equal to two pi electron, negative charge two pi electron, positive charge zero pi electron. ये बात पहले दिमाग आ गई। सिंपल आपसे क्वेश्चन पूछे बेटा कि इसमें कितने पाई इलेक्ट्रॉन हैं, ये आया क्वेश्चन इसलिए इस पर जोड़ रहे हैं। तो इसमें दो और दो चार पाई इलेक्ट्रॉन। कोई कहे इसमें कितने पाई इलेक्ट्रॉन हैं तो क्या कहोगे, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन। ये थ्योरी बता रहे हैं हम। कोई पूछे इसमें कितने पाई इलेक्ट्रॉन हैं, कह दोगे चार पाई इलेक्ट्रॉन। कोई पूछे कितने पाई इलेक्ट्रॉन हैं, दो दो चार दो छह। बात पल्ले पड़ी। एक डबल बॉन्ड में दो पाई इलेक्ट्रॉन, निगेटिव चार्ज में दो पाई इलेक्ट्रॉन, पॉजिटिव चार्ज में जीरो पाई इलेक्ट्रॉन। ठीक है, अब इसके बारे में बात करते हैं। क्वेश्चन थोड़ा सा उससे थोड़ा सा टफ है, लेकिन देखो इधर ये है, ये है क्वेश्चन। अब हम जो डायरेक्ट गिनते थे कि एक डबल बॉन्ड में दो पाई इलेक्ट्रॉन, लेकिन इस पे नहीं गिन सकते क्योंकि इसमें होल पे चार्ज पे दे रखा है, तो आप एक बॉन्ड इसका तोड़ दोगे। तो ये किया आपने डबल बॉन्ड, एक पे आया प्लस, एक पे आया माइनस, ऊपर क्या आ गया आपका माइनस टू। क्लियर। अब इस माइनस को अंदर लाओगे, अंदर लाए तो क्या होगा, ये माइनस और प्लस यहां क्या आ गया माइनस, और यहां क्या हो गया माइनस। अब आप काउंट कर सकते हो कितने पाई इलेक्ट्रॉन हैं, दो, दो चार और दो छह, कितने पाई इलेक्ट्रॉन होंगे सिक्स। तो आंसर क्या हो गया थर्ड। ऐसे क्वेश्चन आए हुए हैं, ये JEE का क्वेश्चन है और इसके एक एग्जाम में रिपीट भी हुआ इसलिए इसको किया गया है। The number of isomer of the following compound molecule C two B R C L F I. ठीक है, C double bond C B R C L F I, हम तो कहते हैं इसको बना लो। इधर फिर सी डबल बॉन्ड सी, एक को रोटेट करते जाओ, यहाँ बी आर कर दिया, यहाँ आई कर दिया, यहाँ एफ और यहाँ सी एल, और सी डबल बॉन्ड सी, यहाँ बी आर फिक्स रखा। अब यहाँ पे क्या ले दिया एफ, और यहाँ आई और सी एल। तो इसका एक ई जेड बनाओगे, इसका एक ई जेड बनाओगे, इसका एक ई जेड बनाओगे, तो दो इससे, दो इससे, दो इससे, टोटल कितने हो जाएंगे छह। ठीक है, बात समझ गए। एक को फिक्स कर दो यहाँ पे किसी को भी, हमने बी आर का तुम एफ कर दो और यहाँ सी एल लगा के एक बार देख लो, बी आर लगा के एक बार आई लगा के, सिंपल। तो आंसर क्या हो गया फोर्थ। सही है। कौन सा स्टीरियो आइसोमर शो करता है? स्टीरियो का मतलब आप देख लो उसमें कौन जी आई या ओ आई शो करता है। क्वेश्चन नंबर फोर देखो, टू मेथिल ब्यूटेनोइक एसिड। ठीक है, तो टू मेथिल वन ब्यूटीन देख लो, टू मेथिल वन ब्यूटीन, एक पे डबल बॉन्ड आ गया ना यहाँ पे, एक डबल बॉन्ड तो ये जीआई शो नहीं करेगा, वन ब्यूटाइन नहीं शो करेगा, थ्री मेथिल ब्यूटेनोइक देख लो, एक दो तीन नहीं, सेम हो गया ना, कायरल नहीं है। फोर्थ ऑप्शन देखो, टू मिथाइल ब्यूटेनोइक, देख रहे हो ना, ये क्या हो गया आपका कायरल। तो ये कायरल हो गया तो स्टीरियो आइसोमर मतलब ऑप्टिकल आइसोमर शो करेगा, मतलब क्या शो करेगा, स्टीरियो आइसोमर। बात पकड़ लिए, सबका हमने स्ट्रक्चर लिखा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ बेंजीन के ऊपर क्या है, COCl। ध्यान सुनो, अगर जो COCl दो बार से देखो तीन बार हो या, या रिंग से सीधे अटैच होगा तो हम स्पेशल सफिक्स लगाएंगे कार्बोनिल क्लोराइड, तो इसका नाम होगा बेंजीन कार्बोनिल क्लोराइड। JEE वगैरह में भी इस कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन खूब पूछे गए हैं, तो इसका नाम होगा बेंजीन कार्बोनिल कंपाउंड। इसका नाम होता, मान लो ऐसे लिखा होता COCl, ring से सीधे अटैच है तो साइक्लोपेंटेन कार्बोनिल क्लोराइड, ठीक है। नेक्स्ट आरएस की बात हमने कहा था सीआईपी रूल, नंबरिंग कर दो बड़े आराम से, वन वन, इसका देखो टू, क्यों इसको टू दिया है, क्योंकि कार्बन से Cl है, यहाँ कार्बन से O है, थ्री फोर, पहले इसको देख लो, पहले ऊपर वाले को, ठीक है। एक से किधर जाओगे, दो, ठीक है, एक से किधर जाना है, दो में, क्या आया ये आर, लेकिन सबसे छोटा ग्रुप कहां पे है, हॉरिजॉन्टल पे, तो क्या हो गया एस, तो टू का क्या आया एस, ठीक। पहले इतना देख लो, वन टू थ्री फोर उधर गए, दाईं तरफ आर, सबसे छोटा ग्रुप हॉरिजॉन्टल पे है तो एस, इतना देख लिया। अब नीचे वाले के देख लो, one two three four, two S हो गया था, वन से टू क्या आया आपका एस, लेकिन सबसे छोटा ग्रुप एस आया ना, सबसे छोटा ग्रुप कहां पे है, हॉरिजॉन्टल पे, तो इसलिए क्या हो गया आर, चेंज कर दिया और ये हो गया थ्री are, मतलब answer two S three R. पहले वाला बता दिया अलग से, इसको बता दिया, नंबरिंग करना इसमें विशेष बात है, क्लियर। इसको देखो पहले ध्यान से, इसको नंबरिंग वन टू थ्री फोर, इसकी नंबरिंग one two three four, numbering करना नहीं आता तो सीआईपी रूल देखना है, higher atomic number higher priority. Next question, last question JEE main का है, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। <clears throat> अब ये देखो, ये क्या है, 120 डिग्री, ठीक है, और ये क्या है 29 डिग्री। तो पूछ रहा है हमसे इसके और इसके बीच में, तो 120 तो अपना है ही है, और प्लस क्या हो गया 29, क्या हो गया 149 डिग्री।
आंसर क्या हो गया? थर्ड। ठीक है, तो ये 75 क्वेश्चन आपको कराए गए। आप इसको पॉज करके बेटा एक एक क्वेश्चन को आप देखना। इसके बाद जीओसी लाया जाएगा, उसके बाद से आपको ऐसे फिजिकल इनऑर्गेनिक सारे 20 पार्ट को आपको ये बता दिया जाएगा। CLC आपके साथ है, लॉकडाउन का फ़ायदा उठाइए और आप कोशिश करिए कि इसी के साथ रिवीजन कर लीजिए। अगला Topic लेके आएंगे अपने जीओसी और chemical bonding, physical and mole concept. तो आप इसको पूरा रिवाइज करके इसके पहले एक बार आप पढ़ के पहले क्वेश्चन आप सॉल्व करना, फिर सोल्यूशन देखना, तो इससे आपको ज़्यादा फायदा मिलेगा। Thank you.